नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का, स्वागत है आपका study iq education platform में। आज इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं reservations in promotion. देखिए, बार बार Supreme Court इसको लेके चिंतित रहता है, बार बार क्वेश्चन जो है वो रेज करता रहता है, तो जानना जरूरी है कि एग्जैक्टली reservation in promotion का जो कॉन्सेप्ट है क्यों अभी तक चल रहा है। इनफैक्ट यही Supreme Court ने कहा कि हमारे पास डेटा है नहीं इसको जस्टिफाई करने के लिए कि कोटा होना चाहिए promotion में या नहीं। कोर्ट ने यहाँ पे फटकार लगाते हुए सेंट्रल गवर्नमेंट को यह कहा कि show us the data to justify quota in promotion Supreme Court. Court का कहना है कि एक डिस्टर्बिंग फैक्ट हो जाता है कि यूनियन गवर्नमेंट जो है वो डेटा नहीं दे रही है हमें, और एक डेटा जो है उसके पास है नहीं, क्लैरिटी नहीं है, और फिर भी वो शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स के लिए 15 एंड 7.5% कोटा जो है प्रमोशंस सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब्स में रख रही है। तो पूरा जानेंगे, चर्चा को करेंगे, 16 4A 4B को समझेंगे और देखेंगे किस तरह से कॉन्स्टिट्यूशनलाइज्ड है reservation in promotion. ये सारी चीज़ें समझेंगे। पहले जुडिशरी की बात कर लेते हैं। स्टेट जुडिशियल एग्जाम्स के कोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं, तो सारे जुडिशियल exam अगर आप हरियाणा, राजस्थान, बिहार इत्यादि जो भी हैं आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो इनके कोर्सेज आप हमारे से परचेज कर सकते हैं। studyiq को विभिन्न माध्यमों से पे फॉलो कर सकते हैं। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं at the rate Kapil live पे, यहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएंगे। साथ ही साथ at the rate Kapil Sikka Twitter handle पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं reservation in promotion की। देखिए, अगर हम आर्टिकल 16 की इन डेप्थ एनालिसिस करें तो 16 में ओरिजिनली 1950 में जब कॉन्स्टिट्यूशन आया था तो ऐसा कहीं मेंशन नहीं था कि क्या promotion में reservation होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। ओवर the time अलग अलग इंटरप्रिटेशंस रहे। माना यह जाता है कि आर्टिकल 16 ये कहता है कि एम्प्लॉयमेंट में इक्वालिटी प्रैक्टिस की जाएगी, इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी। अब इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी की बात अगर हम अंबेडकर के या इसका एनालिसिस हम अंबेडकर के, के शब्दों से जाने, अंबेडकर के, के स्पीचेस से जाने या पार्लियामेंट या फिर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में हो रही डिबेट से समझें, तो वहाँ ये कहा जाता है कि आर्टिकल 16 जो है वो इक्वालिटी की बात करता है क्रेडल टू ग्रेव। मतलब यहाँ पे अंबेडकर साहब का ये कहना था कि अगर कोई पर्सन let us से अगर वो बैकवर्ड फैमिली में अगर वो, वो, वो उसका बर्थ हुआ है, वो बैकवर्ड है, तो सरकार का एक दायित्व बन जाता है कि उसके पैदा होने से उसके मरने तक, ग्रेव तक सरकार उसका ध्यान रखे। क्योंकि जिस तरह की कास्ट हायरार्कीज हैं, जिस तरह की सोशल हायरार्कीज एग्जिस्ट करती हैं, उसमें उस पर्सन को आप reservation के, उस reservation के थ्रू जॉब तो दे सकते हैं, लेकिन जॉब में उसके साथ ठीक से जस्टिस जो है वो होगी नहीं होगी, उसके साथ इक्वालिटी प्रैक्टिस होगी नहीं होगी, ये इंश्योर करना मुश्किल है। तो इसलिए डिस्क्रिमिनेशन ना हो, इसलिए हमें reservation promotion में भी देना जरूरी है। बार बार ये बात चर्चा का विषय बनती रही। जैसा मैंने आपको कहा 16 जो है वो एक्सप्लिसिटली इस बारे में बात नहीं करता है। हाँ, बस वो ये कहता है कि बात आए इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए, चाहे वो आपके प्रमोशंस में हो, चाहे वो आपके जॉब्स लेने में हो, चाहे वो सैलरी में हो, चाहे वो रिटायरमेंट ग्रेचुटी बेनिफिट्स में, मतलब हर तरह से जो भी बैकवर्ड कम्युनिटीज़ हैं उनके साथ इक्वालिटी जो है वो प्रैक्टिस होनी चाहिए। पहली बार कोर्ट ने रंगचारी केस 1962 में इसको क्लेरिफाई किया और ये कहा कि आर्टिकल 16 जो इक्वालिटी की बात करता है सिटीजन्स की, वो इनिशियल अपॉइंटमेंट की बात भी करता है, वो बाकी मैटर्स की भी बात करता है, gratuity, superannuation, terms of service, promotion etcetera.
इसके चलते स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो reservation देती रही promotion में भी। मतलब अगर आप S C S T category को बिलोंग करते हैं तो reservation आपको जॉब लेने में तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन जब जॉब में promotion होगा तब भी आपके लिए रिजर्व सीटें रखी जाएंगी। इसके बाद 1968 में फिर से सी ए राजेंद्र केस में कोर्ट ने फिर से अपनी बात को रिआइटरेट किया। कोर्ट ने कहा कि स्टेट के पास पावर है reservation in promotion under article 16 clause 4। Court ने कहा 16 क्लॉज पर एक एनेबलिंग प्रोविजन है जो डिस्क्रिशनरी पावर देता है स्टेट को। अगर स्टेट को ऐसा लगता है कि कोई भी कास्ट, कोई भी कैटेगरी जो है वो प्रॉपरली रिप्रेजेंटेड नहीं है सर्विसेज में, तो अपॉइंटमेंट के टाइम तो reservation मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन आप एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन के लिए promotion में भी reservation दे सकते हैं। तो कोर्ट ने कहा देखो कहीं ना कहीं promotion की अगर हम बात करें तो आर्टिकल 16 से ये मैटर जो है as a matter of fact draw होता है। लेकिन हाँ, कोर्ट बार बार ये जरूर कहता रहा ये मैटर ऑफ राइट नहीं है। सरकारें चाहें तो वो reservation दे सकती हैं, लेकिन आप reservation की डिमांड नहीं कर सकते ये बोल के कि हमारा फंडामेंटल राइट है। ऐसा कहीं नहीं लिखा। सरकारों को लगता है एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन नहीं है तो आपको reservation मिल जाएगा, आप नहीं मांगने जाएंगे reservation. कहानी सही चल रही थी, 1992 में Indira Sawhney versus Union of India आया, कहानी यहाँ से बिल्कुल पलट गई। Indira Sawhney versus Union of India में हमने देखा ओबीसी कैटेगरी को क्रिएट किया गया, 27% ओबीसी reservation दिया गया, लेकिन कोर्ट ने यहाँ पे पुराने जजमेंट से कुछ डिफर होके बात कही। कोर्ट ने कहा कि रंगचारी और राजेंद्रन केस में जो भी हेल्ड हुआ था वो हो गया। आज हम इस बात को वापस से पलटते हैं और हम ये कहते हैं कि promotion जो है वो आर्टिकल 16 क्लॉज 4 में नहीं मिलेगा, reservation in promotion नहीं मिलेगा। 16 क्लॉज 4 कहीं भी बात नहीं करता है कि reservation मिलना चाहिए promotion में, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ बात करता है reservation इन अपॉइंटमेंट्स। यहां से कोर्ट ने क्लैरिफाई कर दिया कि यहाँ पे स्टेट के पास पावर तो है कि कुछ कंसेशन और रिलैक्सेशन दे सकती है, vacancies carry forwarding of vacancies कर सकती है, in service coaching, training, benefits, ठीक है, फर्दर सैलरी में कुछ बेटर एनहांसमेंट, ये सारी चीजें कर सकती हैं, लेकिन एफिशिएंसी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए। कोर्ट ने कहा देखो जब आप अपॉइंटमेंट करते हैं, आप reservation देते हैं, तब ऑलमोस्ट सब एक ही स्टेचर से आते हैं, लेकिन ऐसा ना हो कि आप promotion में भी reservation देते रहें और सर्विसेज में एफिशिएंसी खत्म हो जाए, लोग काम करना छोड़ देंगे, लोगों को पता है हमारा तो reservation हो ही जाएगा, हमारा तो promotion हो ही जाएगा, हम रिजर्व कैटेगरी के हैं। तो ऐसा कोर्ट को चिंता हुई, कोर्ट ने कहा देखो एफिशिएंसी जो है काम करने की वो खराब हो जाती है, ऐसा कोर्ट का ऑब्जर्वेशन था। इसलिए कोर्ट ने कहा कि हम reservation in promotion जो है अलाउ नहीं करेंगे। अब कोर्ट की इस जजमेंट को टर्न ओवरटर्न करने के लिए Supreme Court Supreme Court की इस जजमेंट को ओवरटर्न करने के लिए पार्लियामेंट को सेवेंटी सेवेंथ अमेंडमेंट 1995 लाना पड़ा। किया क्या इस सेवेंटी सेवेंथ अमेंडमेंट से, और साथ ही साथ आप देखेंगे एटी सिक्स अमेंडमेंट की भी यहाँ पे एटी सिक्स अमेंडमेंट बिल से हम सेवेंटी सिक्स अमेंडमेंट लेके आए और किया कि हमने हमने यहाँ पे four A of the constitution जो है वो ऐड कर दिया। Four A of the constitution क्या कहता है? State can make any provision for reservation in matters of promotion with consequential seniority. मतलब अभी तक जो बातें कोर्ट की जजमेंट्स के थ्रू समझाई जा रही थी या जिसमें कोर्ट इंदिरा साहनी में आके अग्री नहीं हुआ, पार्लियामेंट ने क्लियर कर दिया कि देखो reservation in promotion एक कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है, ठीक है। इसको अब हम कॉन्स्टिट्यूशन में सिक्सटीन फोर ए में, sixteen clause four capital A में लिख देते हैं। इसके बाद स्टेट्स के पास, राज्यों के पास, केंद्र सरकार के पास पावर होगी कि वो कोई भी ऐसी कैटेगरी ऑफ या class of citizen, category of citizen जो एडिक्वेटली रिप्रेजेंट नहीं है और सरकार के ओपिनियन में उसका रिप्रेजेंटेशन नेसेसरी है, उसको reservation in promotion मिल जाएगा। यहाँ पे अभी हमने टर्म पढ़ा कॉन्सिक्वेंशियल सीनियॉरिटी, ये क्या है ये भी समझ लेते हैं। देखो कॉन्सिक्वेंशियल सीनियॉरिटी क्या कहता है, लेट अस से एक पोस्ट पे दो या तीन लोगों का अपॉइंटमेंट होता है सिमिलर डे, एक साथ दो तीन लोग पोस्ट ज्वाइन करते हैं, उसमें एक जनरल कैटेगरी हो सकता है, एक SC कैटेगरी हो सकता है, एक ST, ST कैटेगरी हो सकता है। अब टेक्निकली स्पीकिंग ये तीनों सर्विसेज में एक ही दिन ज्वाइन किए, एक साथ ज्वाइन किए, तो ये सीनियर नहीं, एक दूसरे के कलीग्स हैं, ठीक है। लेकिन what if बात आती है तीन साल बाद promotion की, तो जब प्रमोट किया जा रहा है, लेट अस से एक पोस्ट ऊपर भेजा जा रहा है, तीनों को प्रमोट करना है, लेकिन अब जब promotion करना है जिस पोस्ट पे, वहाँ देखा गया कि जनरल कैटेगरी के तो बहुत सारे लोग हैं, ST कैटेगरी के बहुत सारे लोग हैं, लेकिन SC कैटेगरी का कोई नहीं है, तो SC कैटेगरी वाले पर्सन को पहले प्रमोट कर दिया जाएगा, reservation in promotion. जिस दिन वो पहले प्रमोट हो गया वो इन दोनों का सीनियर बन गया, consequential seniority. So this is how court has, parliament has determined the term consequential seniority, कैसे प्रैक्टिस होगी। And once a senior always a senior, मतलब वो पर्सन आपसे पहले प्रमोट हो गया था, अब वो आपका सीनियर बन चुका है, अब वो लाइफ टाइम आपका सीनियर रहेगा इरिस्पेक्टिव आप दोनों ने सर्विसेज एक साथ ज्वाइन की थी। यही चीज जो है वो बार बार कोर्ट को और लोगों को परेशान करती आई है, इसको लेके बार बार चर्चा होती रही है। अब कोर्ट ने देखो बाद में भी बोला इस, इस अमेंडमेंट के बाद, सेवेंटी सेवन अमेंडमेंट के बाद कि यार देखो जो कॉन्सिक्वेंशियल सीनियॉरिटी का मैकेनिज्म है ये ठीक नहीं है, ठीक है। आप कैचअप रूल लेके आओ। कैचअप रूल क्या होगा कि लेट अस से अभी हमने देखा कि बी पर्सन जो था वो SC कैटेगरी का था, उसका promotion हो गया, वो सीनियर बन गया, तो अब आप मौका दो ए और सी भी promotion लेके बी के बराबर पहुँच पाए, यानी once a senior always a senior वाला कॉन्सेप्ट खत्म करो, तीनों ने एक साथ सर्विस ज्वाइन की थी, तीनों को एक साथ रिटायर कराओ। इसको कैचअप रूल कहते हैं। इसके लिए कोर्ट ने Ajit Singh versus state of Punjab में भी बात करी, इसके लिए वीरपाल सिंह केस में भी बात की गई, लेकिन ये चीज़ ना मटेरियलाइज नहीं हो पाई क्योंकि ऑलरेडी फोर ए मेंशन था और फोर ए के चलते ये चीज़ जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनलाइज हो चुकी थी। काफ़ी बार इस पर चर्चा हुई, तो कोर्ट ने फिर फाइनली यही कहा कि देखो भैया जो भी सीनियरिटी, जो भी जो भी लोग सीनियर सीनियरिटी में आ चुके हैं, कोशिश करो कि जो पीछे रह गए उनको भी सीनियरिटी में लेके आओ। सरकार ने बात नहीं मानी, इसे फिर चैलेंज किया गया। एम नागराज केस आया 2007 में। एम नागराज केस में 77 amendment, carry forward rule, 82nd, 85th, ये सारे अमेंडमेंट्स जो है वो चैलेंज किए गए। पाँच जज की बेंच बैठी। अब पाँच जज की बेंच ने सब कुछ समझा, देखा और ये कहा कि देखो जो कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी का कॉन्सेप्ट है या फिर जो हम बात कर रहे हैं सिक्सटीन फोर ए की, ये ठीक है, इसे जाने दो, इस ये रहेगा। यानी कोर्ट ने कह दिया कि कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी रूल जो है वो जस्टिफाइड है। Carry forward rule, carry forward rule हम अलग क्लास में चर्चा करेंगे, वो भी जस्टिफाइड है, ठीक है। तो कोर्ट ने कहा ये सारी चीजें जस्टिफाइड हैं, बस ये कह दिया कि reservation एक ऑटोमेटिक राइट नहीं है। हाँ, स्टेट को लगता है reservation देना चाहिए तो दे दे, लोग reservation नहीं मांगेंगे। और फाइनली यही हुआ M Nagaraj versus Union of India में। सबसे पहली चीज कि reservation in promotion को अपहेल्ड किया गया, ये रहेगा, और कैसे रहेगा, कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी के साथ रहेगा। लेकिन कोर्ट ने जाते जाते कुछ बातें कह दी। कोर्ट ने कहा कि जिस भी कम्युनिटी को, S C S T community को आपको reservation देना है promotion में, आपको उसका बैकवर्डनेस दिखाना होगा, आपके पास एडिक्वेट डेटा होना चाहिए कि हाँ भैया वो बैकवर्ड कम्युनिटी है। साथ ही साथ आपको ये देखना पड़ेगा कि वो प्रॉपरली रिप्रेजेंटेड नहीं है, यानी उस कम्युनिटी के लोग जो है सरकारी नौकरियों में है नहीं। और साथ ही साथ आपको ओवरऑल एफिशिएंसी जो एडमिनिस्ट्रेशन की मेंटेन रखनी पड़ेगी। आप reservation से promotion तो करा दो, लेकिन मेक श्योर करो जिनका promotion हुआ है वो एफिशिएंट लोग हों, वो ठीक से काम करें, सरकार के कार्यभार को आगे बढ़ाएँ। अब नागराज के बाद बार बार इस बारे में चर्चा होती रही कि reservation in promotion नहीं होना चाहिए, reservation in promotion होना चाहिए। ये केस काफी लंबे समय तक अलग अलग बार चैलेंज किया गया और फाइनली आप देखेंगे जरनैल सिंह लक्ष्मी नारायण केस 2018 में एम नागराज को फिर से अपहेल्ड किया गया। ये कहा गया कि एम नागराज को अब दोबारा नई बेंच के पास भेजने की जरूरत नहीं है। डिमांड ये थी कि पहले पाँच जज बेंच पे केस गया था, अब इसे सात जज की कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनाते और एम नागराज को रिव्यू करें। कोर्ट ने लक्ष्मी नारायण केस में यही कहा, जरनैल सिंह केस में यही कहा कि एम नागराज ठीक डिसाइड था, उसको रिकंसिडर करने की जरूरत नहीं है। बैकवर्डनेस के क्राइटेरिया को हटा दिया। कोर्ट ने कहा बस आप डेटा ले आओ। सरकार से कहा कि इवन if वो कम्युनिटी एडिक्वेटली रिप्रेजेंट नहीं है, हम उसको reservation देने के लिए तैयार हैं, ठीक है। तो बैकवर्डनेस वाली बात नहीं कि बैकवर्ड है तभी reservation मिलेगा। अगर कोई भी ऐसी class of citizen, community of citizens adequately सरकारी नौकरियों में रिप्रेजेंट नहीं है, आप उसको reservation दे सकते हो, प्रोवाइडेड reservation in promotion दे सकते हो, प्रोवाइडेड आपके पास एडिक्वेट डेटा होना चाहिए। अच्छा, लक्ष्मी नारायण केस में कोर्ट ने और बातें भी बोली। कोर्ट ने कहा देखो SC ST के लिए भी क्रीमी लेयर लेके आओ, ठीक है, क्योंकि reservation जो है ये लाइफ टाइम प्रिंसिपल तो है नहीं, आप कुछ समय के लिए लाए थे, तो आप कोशिश करो जैसे आप ओबीसीज में क्रीमी लेयर के कॉन्सेप्ट को लेके आओ, आप SC ST में भी लेके आओ। तो इसको तो सरकार ने मना कर दिया कि हम SC ST के लिए क्रीमी लेयर नहीं लाएँगे। लेकिन हाँ, Reservation in promotion है वो चलता गया। फिर से reservation in promotion को बीके पवित्रा केस में चैलेंज किया गया। यहाँ पे कोर्ट सुनवाई कर रहा था कर्नाटका के एक लॉ की, Karnataka extension of consequential seniority government services promoted on the basis of reservation civil service act को लेके यहाँ चर्चा चल रही थी। बात यही थी कि SC ST के लिए reservation in promotion होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। हाई कोर्ट ने तो मना कर दिया था कर्नाटका के, लेकिन Supreme Court ने कहा नहीं होना चाहिए। Supreme Court ने अपहेल्ड किया reservation in promotion पॉलिसी को और साथ ही साथ ये कहा कि अगर कर्नाटका गवर्नमेंट हमें एडिक्वेट डेटा दे देती है तो हम अलाउ करेंगे, ठीक है। तो अभी गवर्नमेंट के ऊपर है कि अगर आपके पास एडिक्वेट सफिशिएंट डेटा है, डेटा किस चीज़ का, जैसे अभी कल भी Supreme Court ने यही कहा ना, डेटा, डेटा इस चीज़ का कि आप जिस क्लास ऑफ सिटीजन को, जिस कम्युनिटी को, जिस जाति को आप reservation देने की बात कर रहे हैं promotion में, वो जाति पहले से उस जॉब पे ना हो, ठीक है। ये डेटा आपके पास होना जरूरी है। और यही चर्चा कोर्ट अभी भी बार बार कर रहा है, कोर्ट अभी भी कह रहा है कि देखो डेटा लेके आओ, डेटा के बिहाफ पे reservation in promotion दो, हमें कोई दिक्कत नहीं है। एक और चीज़ पे ध्यान दो कि इस, इस promotion reservation को आप एक परमानेंट राइट मत बनाओ, ठीक है। जैसे जैसे जिन जिन कम्युनिटीज को प्रमो reservation मिलता जा रहा है, उनका अगर उद्धार होता जा रहा है, वो SC ST को बिलोंग करते हैं, प्लीज़ वहाँ पे क्रीमी लेयर लगाओ। नीचे से जो कम्युनिटीज़ रह गई हैं जिनको बेनिफिट्स नहीं मिले reservation के, उनको reservation दो। इसलिए reservation को परमानेंट कॉन्स्टिट्यूशनल राइट मत बनाओ, सबको आप अपॉर्चुनिटी दो कि सब ग्रो हो सके। तो फिर से कोर्ट ने यही बात उठाई है कि अगर आपके पास एडिक्वेट डेटा फर्निश नहीं कर सकते आप, तो आपको reservation in promotion खत्म करना पड़ेगा। देखते हैं, मैटर सब सबजुडाइज है। आगे कोर्ट क्या कहता है, क्या M Nagaraj versus Union of India को इस बार ओवरटर्न कर दिया जाता है, कोर्ट क्या नई जजमेंट के साथ 2021 में आएगा? जैसा भी कोई डेवलपमेंट होगा हम जरूर इस बारे में चर्चा करेंगे। आप हमारे नए कोर्सेज परचेज कर सकते हैं, कोर्सेज पे आज लास्ट डे फिर से डिस्काउंट है, इसको आप अवेल करिए। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.